हेलो इंजिनियर्स, वेलकम टू दा नेक्स सेशन, इस सेशन में हम लोग हाइड्रोलिक सिलिंडर असेंबल करने वाले हैं, यह आप देख सकते हो, इसमें नंबर अफ कमपोनेंट्स टोटल पार्ट्स जो हैं, वो 15 हैं, और अगर हम इसको एक्स्प्लोड करेंगे, तो यह दे देख लिजे, तो कई parts को multiple times use किया गया है, हम लोगों को टोटल 15 parts बनाने हैं, अगर आप इसके drawings को देखोगे, तो यह रहा housing, यह हमारा lower cap, यह हमारा top cover, यह हमारा fork, यह हमारा backing seal, यह हमारा barret और pin भी आप इसको बोल सकते हो, यह हमारा piston है, यह हमारा piston rod, यह हमारा tension bolt है, य यह हमारा tension bolt का nut है, यह सारे चीज़े हम एक एक करके पहले बनाएंगे, ठीक है, यह सारे parts जो हैं, वो rubber के हैं, और यह हमारा guide rod का nut है, यह सारी चीज़े हम लोगों को बना लेना है, उसके बाद एक करके assemble करना है, इसमें देखिएगा number of parts, total 15 दिखा देंगा, hydraulic cylinder assembly, यहाँ पर थोड़ा सा error था, उस error को मैंने solve किया है, तो अगर आप एक एक minute को जरा गौर से देखेंगे, और समझने के कोशिश करेंगे, तो आपको यह assembly बिल्कुल आसान लगेगा, ठीक है, बिल्कुल भी आसान है, यह कुछ नया नहीं है इसमें, सिर्फ number of components जादा है, यह देख करने वाले हैं इस तरह से, तो सबसे पहले तो हम लोग सारे parts को बनाएंगे, properly उसके बाद उसको हम assemble करेंगे, उसके respective working position में, उसके बाद हम उसको explode करने वाले हैं, और उसके explosion का हम animation करने वाले हैं, जो कुछ इस तरह से दिखने वाले हैं, ठीक है, तो ज़्यादा time waste नहीं क करना है, चलिए हम इस session को start करेंगे, वैसे भी ये lecture थोड़ा सा लंबा होने वाला है, कोना पकड़ के बैठ जाओ, और ध्यान से देखना start कर दो, ठीक है, इस session को start करने से पहले, मैं आपको थोड़ा सा solid works full premium course के बारे में बताना चाहता हूँ, इस course को अच्छे से complete करने के आप एक mechanical design engineer बन सकते हो, और किसी भी company में आप एक as a design engineer काम कर सकते हो, याद रखिए, मैंने इस course में 300 से जादा lectures दिये हैं, सारे lectures को properly study करनी होगी आपको, और जो भी assignments मैंने practice करवाया है, हर एक chapter के बाद में, वो भी आपको बनाना होगा, मैंने इस course के साथ में book और practice assignments दे दिया है, ठेका है, course के last में मैंने industrial projects भी करवाये हैं, वो भी आपको complete करनी होगी, कभी कोई परेशानी आती है, या कोई doubt पुछना होगा, तो direct मुझसे बात कीजिए, हमने सारे course में one to one doubt clearing sessions रखे हैं, course complete होने के बाद आपको certificate भी दिये जाएगा, मैंने digital cad app का link नीचे description में दे दिये हैं, आप अभी install कीजिए, और खुद देखिए कि किस quality का content है, हमारे सारे courses का, तो चलिए हम लोग अभी इस session को complete करते हैं, ओके, गौर से देखिए, cylinder housing को, यह बिल्कुल simple सा part है, दो circle ही लेना है, उसके बाद हम extrusion करेंगे, 412 में ठीक है, तो चलिए, मैंने यहाँ direct extrusion ले लिया, इस plane को या इस plane को दोनों में से किसी को भी हम select कर लेते हैं, यहाँ पर हम दो circle ले लेते हैं, एक, दो, अब दोनों का dimension डालना है, तो यहाँ हम लोगों को क्या करना होगा, see, कितना है, 139.7, यहाँ से आपको 139.7, enter, और 152.4, 152.4, 152.4, enter, then finish it, और यहाँ से direct हम लोगों क्या कर लेंगे, 412 में extrusion कर लेते हैं, 412 mm, आप चाहें तो यहाँ से mid plane कर सकते हैं, and then say okay to it, space किजिए, isometric किजिए, आपकी मर्जी, यहाँ जैसा आपको color चाहिए, जो भी material चाहिए, आप ले सकते हो, nickel भी ले सकते हैं, बाद में transparent ही करना है इसको, ठीक है, और थोड़ा बहुत अगर हम इसमें fillet भी डाल दें, तो चलेगा, यहाँ पर मैं 1 mm का fillet डाल देता हूँ, इसमें और इसमें, दोनों में, ठीक है, 1 mm का मैंने fillet डाल दिया, एंड say ok to it, इसमें भी जो भी color आपको लगता है, आप ले सकते हो, फिलहाल मैं कोई भी color इसमें नहीं ले रहा हूँ, अगर चाहिए, तो यहाँ से हम ले सकते हैं, any color, any of them, ठीक है, इस तरह का भी ले सकते हो, इस तरह का भी ले सकते हो, इस तरह का भी ले सकते हो, Right click, New folder. Hydraulic, Slender, Assembly. Hydraulic, Slender, Assembly. Enter, Enter. Part number one, इसका नाम है Housing. Slender Housing. ठीक है? First part हो गया हमारा. दूसरा हम इसको देखेंगे. देखने में थोड़ा complicated लगेगा, बट ये कोई complicated part नहीं है. Just follow my way. जैसा मैं करते जा रहा हूँ, आप भी ऐसे करते जाएए, सब असान हो जाएगा. इसमें काम थोड़ा ज़्यादा है, बट ये tough नहीं है, इस drawing में थोड़ा सा error है, ये hole हमारा throughly होना चाहिए था, बट यहाँ पर ये throughly नहीं दिया हुआ है. क्यों नहीं दिया हुआ है? इसके बारे नहीं, ये सही है, इस part में गड़बड़ी किया है. ये देखो, ये जो है ना 40 diameter वाला, ये हमारा throughly होना चाहिए, assembly में दिक्कत करेगा, अगर ये hole नहीं रहा, तो हम road कैसे डालेंगे, ठीक है, piston road वहाँ से जाएगा नहीं, तो उसमें मैं correction कर दूँगा, फिलहाल तो आप इस part को देखिए, part number two, lower cap को, ठीक है, इसकी शुरुबात आप यहां से कर सकते हैं, इस side से, यानि इस view से, समझे, मैंने इसको close किया, नया file लेता हूँ, part then okay, और यहां से हम sketch में जाएंगे, और यह मैंने front plane ले लिया, अब जैसे हम लोगों को पता है, पहले सही center lines हमें लेना पड़ेगा, इस तरह से 1, 2, okay and close it, ठीक है, अब देखिए, यहां पर एक rectangle चाहिए हम लोगों को, और बाद में यह, है ना, तो आप यहां से simple सा rectangle ले लो, right click करके select, drag करके तीनों को select करके symmetric कर दो, और यह मेरा 165.10, 165.10, enter, और यह मेरा 38.1 है, ठीक है, 38.1, और 10, कोई problem नहीं, उसके बाद यह भी बना लेते हैं, जरा आग और से देखिए, यहां से शुरुवात करेंगे, ऐसा, फिर इसको मैं, यहां से ऐसा ले लेता हूँ, यहां से आपको ऐसा ले लेना है, राइट क्लिक करके आपको सलेक कर लेना है, इसको और इसको पकड़के हम कोईंसिदेंट कर देंगे, अब डाइमिंशन डालना है, यह देखिए, 38.10 एगेन, यहां से आप चाहो तो इसको इक्वल कर सकते हो, तो मैंने इक्वल कर दिया, रेडियस इसका कितना है, 47.625, 47.625, ठीक है, और यह हमारा 25.4, यहां से 25.4, 25.4, ओके, सी, सुरुवात में तो इतना ही लेना है, बागे का काम देखेंगे, क्या क्या होता है, सो फिनिश करते हैं, स्पेस एन आइसोमेट्रिक, बिल्कुल आसान तरीके से बता रहा हूँ, गौर से देखना ठीक है, इस कंटूर को पहले सेलेक करेंगा, इसका टोटल देखें कितना है, तो यह 165.10 का है, आप ले सकते हो, 165.10, उप्स, 165.10, और यहां हम लोगों को कर देना है, मिड्ब्लेन, सी, साबश, उसके बाद आप यहां से इसको सेलेक किजे, इस पे जाता हूँ, इसको कितना लेना है, इसकी ठीकनेस ज़रा को और से देखिएगा, यहां पर, 28.575, 28.575, यहां पर 28.575, ठीक है, एंड यहां आपसेट डालना होगा, इसका आदा 38.10 divided by 2, 38.10 divided by 2, 19.05 का आ गया, यह हमारा 28.00, जो भी है 28.575 आ गया, ओके, आप चाहोत इसको मिरर भी कर सकते हो, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है, आप extrusion भी ले सकते हो, सेम सेम, फिलिप कर देंगे, यहां उसी तरीके से फिर से लेना, 38.10 divided by 2, और यहां आपको फिलिप कर देना है, यह हमारा दूसरा स्टेप हो गया, ठीक है, आप यहां से चाहो, तो क्रोम ले सकते हो, ठीक है, अगला स्टेप क्या है, अगला स्टेप है, नीचे का काम करना, अभी जर्द ध्यान से देखिए, नीचे में हम लोगों को क्या क्या करना है, इसो, बहुत काम करना है, तीन सरकल लेना पड़ेगा, एक तो यह होल का लेना होगा, बावन का, और दो और लेना होगा, दिखाता हूँ क्या करना है, सलेक करते हैं, sketch में जाते हैं ये एक सरकर हो गया, hole का, ये रहेगा दूसरा, ये रहेगा मेरा तीसरा, ठीक है dimension डाल देते हैं जरा सा, heart, hole का, ये देख लिजिए, 52 diameter है मैं यहां पर 52 ले लेता हूँ ओके एक है हमारा 139.7 139.7 139.7 इंटर और दूसरा है 152.4 152.4 152.4 ओके फिलहाल इतना ही लेना है फिनिस करेंगे अब यहां जो है न हम लोगों को extruded cut करना है तो ध्यान से देखिए इसको हम clear करेंगे पहले और इसको पहले लेते हैं कितना अंदर जाना है यह देख लिजे 36.83 36.83 36.83 का depth लेना है say ok to it ओके अब मैं फिर से इस sketch को select करता हूँ again अभी मुझे इसको select करना है इस region को इसको कितना depth तक जाना है तो यहां हम लोगों को जरा गौर से देखना होगा यह देखो इसका detailing दिया हुआ है 8 का यानि यहां B दिया हुआ यह देख लो detailing B तो वही detailing B यहां दिखाया है depth हमारा 8 का है तो सिर्फ हमें 8 ले लेना है and then say ok to it यह देख लो कुछ इस तरह से हमें करना है और क्या इसमें काम है तो देखते है right click करके select किजिए और उपर भी हमें 4 hole चाहिए 4 hole ले लेते हैं यहां पर भी hole है यहां पर भी hole है ठीक है कोई issue नहीं है देख लेते हैं आप इस face से या इस face से किसी भी face से ले सकते हो ने ने इधर से लेना है मतलब हमें इस side से लेना है यानि इधर से ठीक है तो इस side से भी हम ले सकते हैं मतलब ऐसा दिया हुए हमारा drawing जड़ा को और से देखिएगा और इस side से लेना हमें hole तो यहां पर मैं select करता हूँ hole wizard में जाता हूँ अब बताएए मुझे कितना dimension है इस hole का तो यह देख लिए कुछ standard दिया 1 by 240 NPSM यह standard dimension है ठीक है आप चाहो तो इसके हिसाब से ले सकते हैं और यहां पर कुछ extra तो नहीं दिया हुआ है ना नहीं नहीं ठीक है ठीक है कोई issue नहीं बाकि सब कुछ ठीक है मैं यहां पर यह हमारा लगता है inch वाला लेना पड़ेगा तो यहां हम लोगों के nc inch में जाना होगा और यहां से हम लोगों को या तो यहां metric वाला ही ले लेते हैं फिलहाल मैं क्या करता हूँ m14 का ले लेता हूँ चलो यहां पर हम लोग tap में जाते हैं m14 का ले लेते हैं यहां हम लोगों के m14 into 2 का ले लेते हैं चलेगा यह हमारा cosmetic thread को on रख लेते हैं बाकि कुछ नहीं करना है ठीक ठाक ही है चलो position मैं यहां पर click कर देता हूँ अब इसका hole यह 20.05 20.05 इसका यहां से यहां तक रहेगा 20.05 single escape और इसको पकड़के इसके साथ vertically align कर देना है बस और यहां से up to next ले ले लेना है जो कि हमने पहले से ही यहां लिया हुआ है you can see up to next यह देख लीजिए हमारा up to next दिया हुआ है यह देख लो यह hole हमारा up to next है बट इसमें जो थ्रेडिंग का depth है वो कुछ अलग है ठीक है तो थ्रेडिंग मैं कितना depth तक ले लूँ यहां पर आर पार तो यह देख लीजिए यहां पर थ्रेडिंग का depth भी up to next दिया हुआ है मैं थोड़ा कम कर देता हूँ blind लेके 57 के जगा पर 40 कर देता हूँ say okay to it अच्छा यहां पर cosmetic thread हम लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है तो उसके लिए हमें option में जाना होगा आप यह कम direct assembly में कर लेना ठीक है यहां पर कोई जरूरी नहीं see अभी देखिए यह पूरा यह देखो यहीं तक लिया हुआ हमने ठीक है एक काम यह हो गया अभी दूसरा काम इधर से भी लेना हम लोगों को नीचे से भी एक hole लेना होगा हम लोगों को यह देखो यहां पर लिया गया है see इधर तो इसका टोटल लेन्थ देखो 32 दिया हुआ है nothing to worry हम लोग इस face को select करते हैं hole wizard में जाएंगे नीचे से लिया गया है you can see here यहां पर दिख रहा है तो हर एक चीज आपको drawing properly read करना होगा और इसका जो है वो 12.7 diameter दिया हुआ है तो मैं यहां पर simple ले लेता हूँ 12.7 ले लेता हूँ और यहां जो है up to next है nothing to worry और position में चला जाता हूँ इधर मैं ले लेता हूँ no problem okay single escape horizontally align कर दो और यह देखिए मेरे यहां 32 दिया हुआ 32 का यहां से पकड़ के यहां तक आपको 32 ले लेना है हो गई बात खतम बस simple ही था यह देख लो आ गए properly चलो finish it space करके आपको isometric कर लेना है यह देख लिए जब properly हमारा हो रहा है सब कुछ nothing to worry okay और क्या करना है हम लोगों को अब यहां चारों hole ले लेना है ठीक है चलिए तो अभी हम लोग इस hole को बना लेते हैं ठीक है सबसे पहले space को select करते है hole wizard में जाते है यहां पर देखे 12.7 पहले सही दिया हुआ है up to next दिया हुआ है बाकि सब कुछ ठीक ठाक और यहां से position एक hole मैं यहां पर draw कर देता हूँ बाद में आप चाहो तो इधर भी ले सकते हो कोई problem नहीं है है ना चलिए फिलहाल तो मैं एक ले लेता हूँ यहां से पकड़के यहां तक इसको construction में कर दिया फिर एक rectangle लेता हूँ यहां से पकड़के यहां तक इसको मैंने for construction कर दिया and then so okay to it अब dimension डालते हैं तो यहां से smart dimension 175.26 175.26 enter single escape कर दो और इसको और इसको दोनों को equal कर दो समझे अब यहां point ले लेता हूँ फिर से यह मेरा hole ही आने वाला है इधर से जाओ और यह मेरा 4 हो गया see say okay to it space and isometric यह देख लिजिए मेरा part बनके तयार है देख सकते हैं इसका नाम है lower cap अभी आप अगर section करके देखना चाहते हैं या फिर इस side से देखना चाहते हैं इस side से तो मैं आपको दिखाता हूँ और यहां से आप कर दो hidden में यह देख लिजिए जो चीजें हम लोगों को उधर दिया हुआ है वो सारी के सारी चीजें यहां पर आपको दिखाए दे रहा है see यह मेरा hole है don't worry ऐसा ही आएगा यह see आरी बात समझ में so nothing to worry यह हमारा hole हो गया गंदा दिखेगा but don't worry यह सब कुछ हमारा perfect है यह देख लो सब कुछ सही सही आ रहा है हमारा ठीक है ना चलिए top से देखेंगे तो भी आपको सही से दिखाए देगा यह देख लीजिए बिलकुल perfect जैसा यहां पर है वैसा ही यहां पर दिख रहा है हम लोगों को तो यह drawing अगर जिसकी reading अच्छी है वो फटा फट बना के फिक देगा चलिए तो यह मेरा lower cap बनके हो गया ready color वलर चाहिए तो ले सकते हो एक और काम करना यहां पर fillet भी दिया हुआ है 3.175 का 3.175 enter इसको select करता हूँ गलत जगा पर selection हो गया है इसको select करना है और यहां से मैं इसको ले लिया है एक जटके में चार वेज हो जाएगा 3.175 अगर इधर भी कुछ-कुछ लेना है तो हम ले सकते हैं बढ़ दर असल यहां पर दिया नहीं है कुछ समझें इसका नाम है lower cap तो यह हमारा final हो चुका है अगर थोड़ा बहुत चाहते हो इधर fill it विल ले डालना तो आप डाल सकते हैं nothing to worry मैं इसमें पूरा ले लेता हूँ बापरे काफी ज़्यादा हो रहा है सो या तो फिर एक जटके में मैंने इसको select कर लिया फिर से या आगे हमारा मैं इसको भी ले लेता हूँ इस face को ले लिया total इस face को ले लिया उपस गलत हो गया यह clear इस face को ले लो यह चारो side से आपका आ जाएगा आप चाहो तो इस face को भी ले सकते हैं then say ok tweet बस अच्छा लगेगा थोड़ा सा इसलिए मैंने सब में fill it डाल दिया अंदर मत लिज़े कुछ चलिए मेरा दूसरा पार्ट है बनके तयार है देखने में बड़ा tough लगेगा लेकिन यह आसान है just follow my way save कर लेते हैं part number two lower cap enter okay close कर देते हैं तीसरा number का part यह वला है यह भी बिल्कुल same same ही दिख रहा है बट इसमें थोड़ा सा error है यह hole हमारा R पर होना चाहिए जो कि इसमें नहीं दिया हुआ है और यहाँ पर एक और plate दिया गया है जो कि यह और यह अलग अलग part है आप इसको अगर अलग भी बनाओंगे तो भी चलेगा एक साथ भी बना देंगे तो भी चलेगा no problem यहाँ पर एक साथ दिया हुआ है इस मैं एक नया फाइल लेता हूँ पार देनो के sketch और यहाँ से मैंने top plane ले लिया एक center rectangle हम ले लेते हैं कुछ इस तरह से और dimension कितना है boss तो यहाँ पर देख सकत 165.1, 16, okay, escape करके इसको और इसको दोनों को हम equal कर देते हैं यहाँ से, हो गया काम, अब यहाँ पर देखे कितने circle चाहिए, सो बहुत circle है, एक, दो, तीन, तीन circle तो चाहिए यह हम लोगों को, और यह जो अंदर वाला है वो भी चाहिए, तो 4 circle हो गया, एक, दो, तीन, चार, dimension, अब यह जो अंदर वाला है, वो यह वाला है, 40 का, यह हमारा hole throughly होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, assemble नहीं ह होगा, यह देख लिजिए, यहाँ पर, assembly में अगर आप गौर करेंगे, यह देखो, यह intersect हो रहा है, यह हमारा r par होना चाहिए, इसका diameter कितना है, तो 40 का है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, यह देखिए, 40 का है, ठीक है, चलिए, फिर देख लिजिए, यहाँ पर total dimension कितना दिय हुआ है, यह हमारा 69.85 plus 32.95, ऐसा कुछ करके लेना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पर dimension पहले डाल देना है हम लोगों को, 84, यह total हमारा 80, और यह मेरा 64, यानि 64, उसके बाद है 60, यहाँ से 60 का लेंगे, उसके बाद यह हमारा 40 का है, समझे, कुछ इस तरह से, बाहर रख लेते हैं थोड़ा सा, ओके, बस इतना ही करना है, और हो सके तो इधर 4 होल भी लेही लेते हैं, लास्ट टाइम जितना था, उतना ही लेना है, चलिए फिर, यहाँ पर हम एक सर्कल ले लेंगे, इसको हम कंस्ट्रक्शन में कर देते हैं, और इसका रेडियस 87.63, 87.63 इंटू 2, डाइमीटर है तो इंटू 2 करना होगा, समझे, अब यहाँ पर हम लोगों को सर्कल लेना है, एक, और इसको पकड़िए, कंट्रोल, इसको और इसको, यहाँ पर देखिए, इंटर्सेक्शन दिखेगा, आ गया, यह देखिए, एगें, 12.7, थू, 12.7 ले लेता हूँ, लास्ट टाइम जैसाई है, लेकिन हमें यहाँ थोड़ी आसानी हो रही है, यह हो गया, अब यह देखो, हिल रहा है मेरा है, तो इसका सेंटर पकड़ो, कंट्रोल, कोइंसिडेंट कर दो, फिल हाल हम इतना ही लेते हैं, बाकी का काम हम बाद में करेंगे, चलेगा, finish it, space and isometric, सबसे पहले हमें, इस portion को, यानि, सबसे height जिसका ज़्यादा है, उसको करेंगे, तो यह जो दिख रहा है हमारा, 80 और 64 के बीच में जो है, यह वाला, यह लेना है, कितना लेना है, 69.85, 69.85 plus 32.95, 32.95, इंटर, यह देख लिजिए, यह हमारा पहला हो गया, सी, अभी आप यहाँ पर जाएए, अगैन इसको लेते हैं, और इस वाले को लेना है, समझे, अभी इस वाले को कितना लेना है, तो उतना से 28 माइनस करेंगे, लास्ट टाइम, इतना आया था, माइनस 20 कर दो, यह देख लिजिए, ओके, सी, और उसके बाद यह वाला है, उसके बाद, फिर से 22 माइनस करना है हम लोगों को, मतलब इसको सलेक करते हैं, एक्स्टूजन में जाते हैं, इस रिजन को, एगेन हम लोग माइनस 22 कर देंगे, सी, यह हमारा हो गया, देख लिजिए, ओके, अब मैं इस पे जाता हूँ, इसको लेते हैं, टोटल, 69.85, 69.85, इंटर, से, ओके टोट, अब जड़ा मैं शेक्शन करके चेक करता हूँ, कि यह थोड़ा, सिमिलर तो दिख रहा है कि ने दिख रहा है, देख लो बच्चे, यह मैंने जिसे कि बताया था, यह हमारा थू होल होगा, तो यह हो गया, फिर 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 यह हो गया, तीन स्टेप में आ रहा है हमारा, सही है मतलब, यह चार होल भी हमने बना दिया है प्लेन वाइट करना है कर दो यहां से आप इसको ले लो अब आगे काम देखेंगे क्या है सो नीचे से देखते हैं उसी तरीके से हमें यही लेना है इसको सेलेक करो, स्केच में जाओ दो सरकल लेना है हम लोगों को एक यह हो गया, दूसरा यह हो गया डाइमीटर कितना है, 139.7 139.7 और 152.4 152.4 ओके नाव फिनिश और कुछ है क्या, इसमें नहीं दिख रहा यह होल तो मैंने पहले ही बना लिया है अब यहां आपको extruded कट करना है, कितने में कट करना है 8, एगेन यह देख लिजिए अगर कुछ error आ जाए था हम assembly में ठीक कर सकते हैं तो don't worry about it, यह देख लिजिए मेरा हो गया काम ओके next क्या है boss अभी यह होल लेना पड़ेगा हम लोगों को किसी भी side से हम ले सकते हैं इस face को select करता हूँ मैं इस face को select किया hole wizard और यहां पर देखिए hole हमारा throughly नहीं है यहां पर diameter 18.97 depth 47.24 दिया हुआ है, समझे? ठीक है, no problem simple सा ले लेते हैं यहां से 18.97 18.97 enter ओके, और यहां से हम लोगों को blind लेना होगा यह हमारा 47.24 47.24 enter और यहां 120 degree डालना होगा tip angle क्योंकि यह देखो, यहां पर tip angle दिख रहा है थ्रेडिंग जो है, वो कम है, है न 41 तक हमारा थ्रेडिंग है वो हम कर देंगे बाकी का काम हो चुका, अब यहां से हम लोगों को center में इधार एक click कर देना है dimension डाल दीनी है तो देख रहे हैं, 25.40 25.40 25.40 यानि 25.4 single escape और इसको पकड़ेंगे, control और इसको पकड़ेंगे vertically align कर देंगे, ठीक है अब ही देखिये, मैंने इसको काटा अगर तो कैसा दिखेगा, तो देख लो, see यह देखो यह ऐसा दिख रहा है सही है हमारा काम ओके करके देखेंगे, see यह देख लो, यह देख लो, यह देख लो यहाँ पर अभी यहाँ पर एक hole डालना है, 12.7 का nothing to worry उससे पहले हम लोग यहाँ पर insert annotation cosmetic thread और मैंने इसको select करना है, देख लीजे यहाँ पर जो भी है standard आप लेना चाहोँ ले सकते हो, इतना नहीं चाहिए ले लेते हैं, और blind यहाँ पर देख लीजे, सब कुछ है अभी depth हम लोगों को डालना होगा, कितना है 41.91 41.91 thread depth है यह हमारा और मैंने इसको select कर लिया then say ok to it और यहाँ से आप इधर जाके detailing में shaded कर दो see मैं अभी इधर जाता हूँ यह देख लीजे, पूरा threading हमने नहीं लिया है, यहाँ तक ही लिया है समझे अब इधर की बात करते हैं, इसको select करते हैं hole wizard simple hole 12.7 इसका diameter है यहाँ up to next लेना है position, यहाँ पे click कर देना है single escape करके vertically align कर देते हैं और इसका जो total distance है यह देख लीजे 32 का है 32 ले लो okay, यह देख लीजे हमारा काम हो गया सरजी अगला step क्या है सो देखी है, अगला step यहाँ पर again 3.175 का fillet है, जैसे कि पिछले वाले पार्ट में लिया था मैंने 3.175 यहाँ पर मैंने इसको select किया यह ले लो 3.175 enter say okay to it and then मैंने इसको लिया ऐसा अब बाकी का जो लगता है आप इधर भी ले सकते हो ले लो हलाके इधर दिया नहीं है चलो, इतना काफी है यह hole यहाँ पर drawing में नहीं दिखाया है गलत हो जाता अच्छा, मैं एक और काम करना चाहता हूँ यह fillet लेने से पहले आप ज़रा इसको उपर कर दो पहले और यहाँ पर एक और काम करना है यह उपर वाला plate बनाना है तो आप इसको select किजिए पहले see, देख लो और इसका 19.05 दिया हुआ है 1 second, 1 second मैं ने थोड़ा सा गलती कर दिया यह 69 नहीं होना चाहिए यह 50.80 होना चाहिए तो इसको मैं 50.80 कर देता हूँ और फिर मैं इसको select करता हूँ sketch में जाता हूँ और यहाँ हम लोग convert कर लेंगे अभी देखते हैं ओके और मैंने इसको select किया control इसको किया इसको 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 भी convert कर लिया अब एक्स्ट्रा मुझे यहाँ पर extrusion करना है कितना में? 19.05 में समझें न? 19.05 मर्ज मत किजे इसको uncheck किजे देन से occupant weight यह देख लो तो यह extra plate मैंने बना दिया और बाकी कुछ भी नहीं है यह हमारा काम perfect हो चुका मैंने last time इतना ले लिया था total बीच का हमने नहीं जोड़ा था खैर कोई बात नहीं हमने इसको ठीक कर दिया अभी अब आप चाहें तो यहां पर fill it check कर सकते हैं अच्छा यहां पर नहीं चाहिए आप इसको भी delete कीजिए और edit कर दिंगे यहां से हम अच्छा यह अलग body है तो आपको यह अलग से लेना होगा इसको ले लेते हैं यह ले लिया same same है nothing to worry then say okay to it यह देख लिजिए perfect आ गया ओके हाँ उपर से चाहो तो आप ले सकते हैं इधर का see ऐसे कोई जरूरी नहीं है बस मैंने अपने तरफ से ले लिया ओके और आप चाहो तो यहां पर भी ले सकते हैं यह यह ले लो ओके ओ यह और यह पार्ट मेरा अलग है ना इसलिए आप इसको delete कर दीजिए ठेक है कोई बात नहीं यह हमारा हो चुका चलिए इसको मैं save कर देता हूँ top cover इसका नाम है इसमें और कोई चीज तो नहीं दिख रही मुझे है ना हो गया काम ठीक है अभी मैं इसको save करता हूँ part number 3 top cover enter चलो यह दोनों पार्ट में जो है थोड़ा सा आपको परिशानी हो सकती थी है ना यह दोनों ही पार्ट में ने बना दिया अब यह fork है हमारा चोथा नंबर का पार्ट यह भी आसान है तो इसमें हम लोगों को ज्यादा परिशान नहीं होना है ठीक है यहां से हम शुरुवात कर लेते हैं नया part 5 okay यह मैं front plane से ही शुरुवात करूंगा हो सके तो center lines पहले ले लिजिए एक दो अब क्या करना है तो देखिए यहां से इसको लेना है पूरा समझे ठीक है यह मेरा 72 का है total मैं एक line लेता हूँ यहां हो गया अभी एक single line ले लेते हैं midpoint यहां से मैं इधर चला जाता हूँ ऐसा देन आर्क लेना है ऐसा देन ऐसा ठीक है right click करके select अभी आप इसको और इसको पकड़के coincident कर लिजिए 112 है यह 72 है यह हमारा 72 यह हमारा 112 यह हमारा 112 यहां एक हम circle लेंगे diameter है कितना 24 skip it अगला क्या है यह देख लीजिए यहां हमें 52 दिया हुआ है minus 16 कर देंगे nothing to worry हो जाएगा एक line मैं यहां से यहां तक खिज देता हूँ और 52 minus 16 करना इसका total distance 52 minus 16 बस काम हो गया हमारा इधर का काम हम बाद में कर लेंगे finish it space and isometric features and then यह पहले लेना है total कितना है 28.575 plus 28.575 28.575 into 2 plus again 38.10 38.10 plus कर देता हूँ 38.10 okay यहां से हम लोगों को mid plane say okay to it select करेंगे sketch में जाएंगे again यहां पर ले लेना है 28. 28.575 और यहां से हमको offset कर देना है 38.1 divided by 2 see okay और इसी को चाहो तो mirror कर लो नहीं तो calculation करके okay see हो गया काम चलिए अब calculate करके भी हम देख सकते हैं कितना है कि नहीं है 38.10 होना चाहिए यह देख लिजे मेरा 38.1 का है total nothing to worry यह perfect है ठीक अब यह वाला हम बना लेते हैं यहां से select करेंगे sketch एक circle लेंगे बाद में hole ले लेंगे हम लोग ठीक है यहां पर उतना ही diameter लेना है जितना यह दिया हुआ है तो हम ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे इसको पकड़के इसके साथ tangent कर देंगे finish now feature the next to date यह लेना हमारा 16 का okay समझे और अब हम hole ले लेते हैं कितना diameter है 30 का select करेंगे hole wizard simple hole 30 diameter up to next already taken position यह हमारा हो गया से अब इतना आराम से हम इसको बना सकते हैं सी थोड़ा बहुत हम fillet ले लेते हैं देखते हैं जरा सा क्या है सो 3.175 जैसा सब में दिया हुआ है वैसे इसमें भी हम डाल देते हैं जरा चलो इस तरह से मैंने ले लिया okay ठीक है अब थोड़ा समय एक एमेम का हर तरफ ले लेता हूँ जैसे कि इस फेस में लेना है या फिर ऐसे ले लो और फिर यहां से ऐसा ले लो looking nice अच्छा लगेगा इसलिए मैं ये fillets apply कर रहा हूँ बस बाकी और कुछ नहीं है इस फेस में भी हम apply कर देते हैं चलिए बस इतना काफी है हमारे लिए ये देख लिजए हमारा fork बनके ready है कुछ गलती अगर हो जाए तो हम उसको ठीक कर सकते हैं assembly में भी editing कर सकते हैं so nothing to worry color change करना कर सकते हैं मैं जड़ा इसको यहां से इस color में ले लेता हूँ save it part number 4 fork enter space करके isometric ले लो यहां पर लगता है यह हम delete कर देते हैं okay हो गया save it fork बनके तयार close कर देते हैं अभी next part हमारा यह वला है backing seal यह दर असल जो हमारा first part का dimension था उतना ही लेना है लेकिन यहां पर अलग दिया हुआ है तो खैर कोई बात नहीं हम assembly में इसको editing कर देंगे ठीक है और नहीं तो आपको इसके बराबर लेना होगा थोड़ा बहुत इसमें changes कर देना है इसी dimension को लेंगे हम चलिए ताकि हम assembly में भी इसको properly assemble कर पाए नहीं तो गड़बड हो जाएगे फिर 139 या तो अभी के लिए आप बनाना चाहोँ तो बना दो इसी dimension के साथ बाद में आप editing कर लेना लेकिन assembly के time पर दिक्कत आएगी क्योंकि मैं जब बना रहा था तो दिक्कत आ नहीं है क्योंकि उसका dimension कम है और हमारा जो housing का dimension है वो ज्यादा है ठीक है 120 और 138 120 या 138 इस तरह का है बाट मैं कहूंगा कि आप इसके dimension को follow किजिए 139.7 139.7 and 152.4 152.4 इसको ही हमें follow करना है ताकि assembly में हमें दिक्कत नहीं आया और इसका जो thickness है वो हमारा 2 का है और यह rubber का होगा 2 mm ले लेते हैं और यहां आप mid plane ले लो एंदेन से okay to it अभी जो है इसका हम rubber लेते हैं इधर होगा कहीं तो rubber देख लीजिए यह रहा rubber, matte rubber आप ले सकते हो या तो glossy rubber या तो textured rubber जो चाहे ले लीजिए बट rubber ही लीजिए see यह देख लीजिए okay glossy चाहते है तो glossy भी ले सकते हो बट कोई जरूरी नहीं है glossy glossy का okay अब इसको क्या बोलेंगे हम लोग see backing seal save it 5 नंबर का part रहेगा यह रहेगा मेरा backing seal enter close it next part यह part है मारा barret इसका नाम है आधा बनाऊंगा revolve करूंगा new file लेते हैं पार देने okay या तो आप इसको pin भी बोल सकते हो ठीक है front plane में जाएंगे यहां से center lines ले लेते हैं infinite vertical horizontal okay close it dynamic mirror इसको select कर लेते हैं यहां से हमें line लेनी है see आधा portion बनाऊंगा उसके बाद हमारा यह पूरा काम automatic हो जाएगा यह हमारा हो गया फिर हम उपर जाते हैं फिर हम जरा ऐसे आते हैं फिर आप नीचे चले जाओ फिर ऐसा चले जाओ फिर ऐसा चले जाओ फिर यहां से इसा कर लो right click करके select okay dimension कितना है dimension 105 टोटल 105 और यह मेरा है 31.75 31.75 ओके अभी इसको और इसको दोनों को select करके को लिनियर कर दो और अगला जो है यह 29.75 29.75 ओके और यह हमारा 2 mm का है बात हो गई finish अब next क्या है यहाँ पे यह मेरा fully defined नहीं दिख रहा है इसमें यह देखो 3 mm का है तो यहाँ से यहाँ तक हमें 3 डालना होगा बस अब फिलेट डालना है 2 x 45 का सुरी चेंफर है 2 x distance angle distance 2 x 45 इसको select कर लो automatic इधर आना चाहिए था नहीं आया कोई बात ने apply कर देते हैं see 2 x 45 हो गया बात खतम finish space and isometric revolve it axis of revolution say okay to it यह हमारा हो गया आप इसको pin बोल सकते हो या तो barret लिखा हो या तो barret ही डालिए ठीक है यहां हम लोग इसको chrome ले लेते हैं आप फिर steel ले लेगे no problem यहां से मैंने इसको ले लिया steel में color आपकी मर्जी रखते हो तो रखो नहीं तो कोई problem नहीं है ऐसा मैं ले लेता हूं dark वाला समझे चलिए इसको मैं save कर देता हूं यह मेरा six number का पार्ट है बी ए डबल आर इटी डबल टी ए एंटर सींपल नेक्स्ट पार्ट पिस्टन आदा बनाएंगे रिवाल करेंगे इसको close करते हैं नया फाइल पार्ट देनों के sketch यहां से again front plane उसी तरीके से हम लोगों को center line लेनी है यहां से vertical horizontal say okay and close it half portion बनाऊंगा revolve करूंगा nothing to worry आप एक ही side में बना सकते यहां से आप काम चालू किजिए इस तरह से और फिर ऐसे जाईए ऐसे ऐसा ऐसा फिर यहां से आईसा फिर आप ऐसे जाईए see इस तरह से हमने ले लेना है कितना लेना है boss एक दो तीन और यह एक दो बस हो गया इतना ही करना है अब proper dimension डालनी है अभी आप इसको इसको और इसको equal और collinear कर दो समझे यह क्या हो गया यह मेरा दो कहां सा आ गया इसको आप delete कर दो यह यह और यह equal और collinear ठीक है फिर इसको और इसको और इसको को collinear कर दीजिए equal नहीं करना है score इसको equal करेंगे और score इसको भी equal करेंगे ctrl press करके सब को select करना है Now Dimension, यह 30 का है, select करेंगे, select करेंगे, 30 mm, good, बाद हम 133.35, 133.35, और 146.05, 146.05, okay, नाओ, यह मेरा 3 का है, एक साइड ले लेता हूँ, 3 mm, दूसरा 9 mm, यह 9 mm ले लेंगे, ओके, और तीसरा 12 mm, यह हमें 12 mm ले लेना है, क्योंकि मैंने equal किया था, इसलिए अब हमें और कुछ करने की जरूरत नहीं है, बात हो गई, finish, piston, space and isometric, revolve, यह रहेगा axis, okay, see, हो गया, यहां से हम लोगों को, chrome, इधर से plain white, और अगर थोड़ा बहुत यहां पे fillet-villet डालना है, तो आप डाल सकते हैं, suppose, मैंने इसको और इसको ले लिया, बाकी और कुछ नहीं करना है, अंदर वाले को करना है, तो कर सकते हो, nothing to worry, इधर भी ले लो, क्या दिक्कत है, यहां पर हम लोगों को, seal बिठाना है, rubber का, चलिए, इतना ठीक ठाक है, बस यह हम piston calculate कर सकते हैं, ठीक है, चलिए, ओके, और कुछ तो नहीं है न इसमें, नहीं है, तो बस आप इसको save कीजिए, part number 7, piston, then enter, यह हमारा हो गया, close it, next part, piston rod, बिल्कुल simple, half portion बनाके, revolve करेंगे, बाद में यह हम dom ले सकते हैं, नहीं, तो अगर dimension दिया हुआ है, यह दो का दिया हुआ है, dom, ठीक है, कोई issue नहीं, चलिए, अब हम लोग piston rod बनाएंगे, नया file लेते हैं, part देनों, के, यहां से हम लोग sketch में जाएंगे, front plane लेंगे, के, इधर से हम center lines ले लेते हैं, vertical, horizontal से, के, यहां से हम एक line ले लेते हैं, इस तरह से, इस तरह से मैं ने ले लिया, ठीक है, यह हमारा total 510 का है, यह मेरा 30, यह मेरा 40, यह मेरा 80, यह मेरा 36, ठीक है, यह मैं 510 लेता हूँ, यह मेरा 30 का है, यह मेरा 40 का है, यह मेरा 80 रहेगा, और one second, इसको पकड़के इसके साथ हम को linear कर देंगे, और यह मेरा 36 का है, ठीक, इतना हो गया, बस बाकी का कम यह हम dom से कर देते हैं, dom feature है हमारे पास, और यहां से हमको revolve कर लेना है, this is the revolution axis, यह हमारा हो गया, अब next, इधर देखिए, हमें cut करना है थोड़ा, मैं इस face में जाता हूँ, sketch में जाता हूँ, आप चाहोँ यहां center rectangle का इस्तिमाल कर सकते हो, यह कितना है, 34, ओके, और इसको पकड़के इसके साथ आपको tangent कर देना है, finish, extruded cut, 17 में, और flip side to cut कर दो, यहां से, यह देख लिजे, बन के तयार, और क्या करना है, तो देखिए, यहां पर 2 mm का dome लेना है, और यहां पर cosmetic thread भी डालना है, तो चलिए, पहले cosmetic thread डाल देते हैं हम लोग, insert, annotation, cosmetic thread, अब जो भी है, यहां पर 30 का है, तो यह मैं 30 का ले लेता हूं, चलिए, यह रहा, ओके, up to next, see, say okay, यहां पर भी insert, annotation, cosmetic thread, उसी तरीके से हमें M30 लेना है, up to next, see, यहां से option, यह लेता हूं, document, detailing, और इसको on कर दिया, done, इधर नहीं आ रहा, यह जो है, cosmetic thread, इसमें apply नहीं हुआ क्या, यहां से मैंने apply कर दिया है, यह भी है हमारा, दिखने रहा, इधर वाला तो दिख रहा है, एक बार लगता और apply करना चाहिए हम लोगों को M30 का, okay, हाँ, अभी जा के दिख रहा है हमारा, see, एक और काम यह रहा, डॉम हमारा, 22 mm का मैं डॉम ले लेता हूँ, see, 2 mm इधर और इधर, ठीक है, okay, 2 mm का ही लिया मैंने, ज्यादा नहीं लिया, see, यह देख लो, say okay to it, थोड़ा सा ज्यादा लोगे तो क्या हो जाएगा, 3-4 का लेकर चेक करते हैं, चलो, 5 का ले लेता हूँ, मैं जरा, यह देखो, ठीक ठाक दीख रहा है न, चलो, 5 का ले ले ले, जाने दो, यह हमारा, पिश्टन रोड हो गया, आप थोड़ा सा एक के mm का फिल्ले डालना चाहो, तो डाल दो इधर, क्या है उसमें, ओके, सी, यहां से मैंने, क्रोमियम प्लेट, एगेन मैं फिर से लेता हूँ, यहां से, सारे पार्ट में हो जाएगा, यस, क्रोमियम प्लेट डाल दिया मैंने, यह मैरा पिश्टन रोड, आठवा नमबर का पार्ट है, सेव करता हूँ, पिस्टन, रोड, एन इंटर, ठीक है, नेक्स्ट क्या है बोस, यह रहेगा, टेंशन बोल्ट, टेंशन बोल्ट बिल्कुल, आपको टेंशन नहीं देने वाला है, डोंट वरी, नया फाइल पार्ट देनो, के, आप एक्स्टूजन कर सकते हो, डायरेक्ट, मैं थोड़ा क्या करता हूँ, यह देखो, दोनों साइड, एक सर्कल ले लेना है, सर्कल का क्या, दो लेता हूँ थोड़ा समय क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर मैं अपने तरफ से थोड़ा एडिटिंग करने वाला हूँ, ठीक है, यह जो है, हमारा, 536 करहेगा, अब इसक का ले लेता हूं ठीक है यह मैं अपने तरफ से ले रहा हूं चलिए फिनिश करेंगे और जड़ा ध्यान से देखिए इसको मैं हटा देता हूं यहां से clear अंदर वाले को कितना लेना है 536 536 लेना है और यहां से mid plane कर देना है ओके टोटल हो गया अगर आप चाहो तो इतना ही रख सकते हो लेकिन मैं एक काम एक्स्ट्रा करने वाला हूं यहां से अभी इसमें से 44.5 44.5 मतलब 44.48 89 हो जाएगा टोटल तो यहां से मैं माइनस 89 कर देता हूं 89 mid plane यह जो है यह मैंने अपने तरफ से लिया है ठीक है बाकी आपकी मर्जी आप मत लेना ठीक है अब यहां पर हमें थ्रेट डाल देना है nothing to worry M12 का ही डाल देते हैं कॉस्मेटिक थ्रेड इंसर्ट एनोटेशन कॉस्मेटिक थ्रेड M12 ले लेता हूं यहां M12 into 1.5 इसको सेलेक करेंगे अप टू नेक्स्ट लिया हूआ है इसे ओके इंसर्ट एनोटेशन कॉस्मेटिक थ्रेड और इधर आपको M12 का ही ले लेना है 1.5 का ओके आप टू नेक्स्ट यहां से ओप्शन्स डॉक्यमेंट प्रोपर्टीज डिटेलिंग सेड़ेड विद कॉस्मेटिक थ्रेड शी अभी थोड़ा सा मैं चेंफर डालने वाला हूं इसको वन इन्टू 45 का ठीक है चलिए और ओके कर दो और बाकी इधर से 1 mm का मैं फिल डालने वाला हूं एंड से ओके टू इट हो गया काम टेंशन बोल्ट इसको बोलेंगे ओके और यहां से आपको प्लेन वाइट सी क्रोमियम प्लेन क्रोमियम प्ले предлаг दिया ओकेных सेव करते हैं पार्ट नमबर 9 इसकिंशन बोल्ट इन्टर नाइन हो गया नेक्स्ट पार्ट यह है तस नमबर का टेंशन बोल्ट का नट यह रहेगा और रोड का नट यह रहेगा ठीक है पहले दसवा नंबर का पार्ट बनाते हैं हम लोग चलिए फिर ये मैं क्लोज करता हूँ एक नया फाइल पार्ट देनों के एक्स्ट्रूजन लेते हैं और यहां हेग्जागन लेंगे ये हम इस तरह से लेंगे और इसको वर्टिकल कर देते हैं ये मेरा है 25.4 25.4 ओके नाव यहां पर होल भी डाल सकते हैं लोग ठेक है ये हम इतना का लेंगे सकते हैं 12.7 का 12.7 12.7 UN फिनिष इट स्स अपको आइसोमेटरिक कर लेना है और यह मेरा 10 का जाएगा यहां से आपको 10 ले लेना है ओके आप चाहोत यहां से मिड प्लेन कर दो से ओके स्पेस अनऔर स्स अब यहां पर 30-30 डिगरी का cutting करना है और यहां cosmetic thread भी डालना है कैसे करेंगे so nothing to worry मैंने आपको बहुत बार बताया है आप इस plane से selection कीजिए center line infinity 30-30 degree है न एक और लेना होगा हम लोगों को mirror करने के लिए लगता है यह coincident नहीं हुआ इसके साथ coincident कर दो और मैं यहां से अभी देखिए यहां पर जाता हूँ इसको as a mirror line select कर लेते हैं अभी मैं उपर लूगा न तो automatic नीचे आएगा यह देख लो नीचे आ गया तो double हमें create करने की जरुवत नहीं पड़ेगी 30 degree और बस यहां पर काफी है आप चाहो तो इसका distance रख लो तीन का इसे कोई जरूरी नहीं है finish it अब यहां हम लोगों को revolve कट करना होगा along this axis say ok to it ठेक है बस cosmetic thread insert annotation cosmetic threads वही M12 का ले लेते हैं हम लोग M12 into 1.5 जो हम लेते आ रहे हैं M12 into 1.5 see up to next और यहां से हम लोगों को options यह लिया detailing and then this one see finish यहां पर जाएंगे इधर ले लेंगे इधर से पकड़के plane वाए done यह nut हमारा बनके तयार tension bolt का यह nut है आभी जो मैंने bolt बनाया न उसी का nut है यह save करते हैं 10 number का part tension bolt nut bolt का यह nut है और यह जो है मेरा रोड का nut है जो में लास्ट टाइम रोड बनाया न यह वाला इसका nut है वो ठीक है चलिए इसको मैं close करता हूँ अब ज़रा ध्यान से देखिए इस part को simple सा part है यह भी तो सबसे पहले आपको एक hexagon लेना है नया file पार देनों के extrusion hexagon ले लेते हैं पहले कि शेप में है boss हम लोगों को इस शेप में चाहिए ठीक है इसको पकड़के हम vertical कर देते हैं और total यह देख लिए 45 diameter है इसको और इसको ले लो 45 ओके finish it और यहां आपको करना है करीब 20 mm का ले लेता हूँ no problem total 20 का ले लेते हैं एक ही direction मिलेंगे ओके एक कम यह हो गया दूसरा मैं front plane में जाता हूँ sketch में जाता हूँ इससे अच्छा रहेगा कि हम लोग right plane से कि जाएं इधर से now see okay ठीक है no problem और थोड़ा बड़ा दिख रहा हूँ इसका diameter हमें कुछ पता नहीं है बट हम अपने हिसाब से इसको calculate कर लेंगे यह देख लीजिए मेरा 31.95 का है nothing to worry कि इधर से भी लेते तो भी चलेगा dimension दिया है तो मतलब कोई issue नहीं कि यहां से मैंने इस से ले लिए ठीक है अभी मैं आर्क लेता हूँ three point आर्क इसको पकड़ो और हम जड़ा यह उपर जाना है न हम लोगों को ऐसे ले लिए right click करके select करते हूँ one second मैंने इसा लिया इसा लिया ऐसा किया ठीक है इसका center इसके साथ कोइंसिडेंट होना चाहिए और यहां पे जो दे थर्टी वन पॉइंट नाइन फाइब ओके ना इसका radius तो कुछ नहीं पता चल रहा है हम अपने हिसाब से डाल सकते हैं चलिए nothing to worry जो भी है 60 क्या सपस मैंने डाल दिया ओके और यहां से हम इसको close कर देते हैं यहां से line लेंगे इधर गया और इधर जाके मैंने close कर दिया राइट क्लिक करके select कर लो अच्छा यहां पर fillet भी 0.5 का वो काम हम बाद में कर लेंगे चलो इतना हो गया finish रिवाल करते हैं axis this is यह देख लीजिए थोड़ा सा उपर नीचे हो सकता है nothing to worry सही है सब और इस बार fillet डालना है यहां पर 0.5 mm ठीक है okay 0.5 mm का मैंने fillet डाल दिया अभी यहां पर hole लेना है hole wizard simple hole ले लिया मैंने नहीं चाहिए मुझे hole wizard में जाना है और यहां 30 diameter लेना है इसको लेता हूँ यहां 30 already taken मैंने इधर click कर दिया say okay to it okay almost done अब यहां पर 60 degree में cutting करना है तो मैं क्या करता हूँ यह front वाला जिधर से हमें दो face नजर आए उधर ले लेता हूँ center line infinite length यह हो गया right click करके select कर लो और यहां से हम लोग ऐसा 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 करेंगे right click करके select करेंगे 60 degree का okay now इसका जो भी distance से 6 7 यानि आर पर होना चाहिए बाकी कोई जरूरत नहीं है इसकी या तो मुझे लगता है न यह 30 का ही है 30 ही लेना है हम लोगों को 60 नहीं चाहिए 30 degree का चाहिए ठीक है यह बाहर रहे चलेगा कोई issue नहीं है यहां से revolve cut कर लो यह देख लिजे मेरा revolve cut हो गया okay अब यहां पर हम लोगों को cosmetic threads डालना है जो भी है 30 वाला डाल देते हैं हमने 30 into 2 का लिया था ना last time okay यहां से हम again उसी तरीके से shaded cosmetic threads ले लेते हैं see okay finally done यह मेरा देख लिजिए rod nut हो गया ठीक है save कर लेते हैं आप चाहों तो इसको दूसरा color भी डाल सकते हो copper bronze वगेरा brass ले लेते हैं bronze का ले लेता हूं चलो यहां से मैंने इसको ले लिया see so will be nice okay यह check कर लेते हैं otherwise this one ठीक है चलो यह ले लेते हैं save कर देते हैं यह मेरा 14 नंबर का part दिया हुआ है ठीक है कोई बात ने मैं 14 नंबर ही डाल देता हूं यहां पर इसका नाम है rod nut rod nut enter okay see next part हमारा यह तीन है छोटे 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 से पार्ट है यह और यह तो बिल्कुल simple से हैं और यह इसमें थोड़ा से हम लोगों को काम करना है यह मेरा piston seal 1 है और यह seal number 2 है जो की इधर बैठने वाला है rod guide के उपर ठीक है यह seal कहां बैठेगा piston में बैठने वाला है piston seal इसका नाम है तो चलिए फिर इसी से शुरुआत करते हैं piston seal से ओके और इसका detail यहां पर दिया हुआ है तो ज़रा ध्यान से देखना है हम लोगों को इसका design जो है न थोड़ा आपको परिशान कर सकता यह हमें detailing दिया हुआ इधर तो simple है nothing to worry बताता हूं कैसे करना है तो चलिए इसको मैं close करता हूं एक नया file part देनो के और यहां से हम इस तरह से front plane या right plane जो भी लेना है लेलो टॉप मत लेना बस यहां से vertical लेना वर्टिकल ले लो horizontal लेना horizontal ले लो के close it अब ज़रा ध्यान से देखो यार यह काम करना हम लोगों को see this one एक और काम हमें करना होगा यह center line लेके इधर एक line लेनी होगे अब total dimension देख लीजे कितना है इसके center तक लेना हम लोगों को तो center तक तो नहीं दिख रहा है खायर कोई बात नहीं यह total हमारा कितना 140 नहीं तो 146.62 है और यह मैं माइनस कर देता हूं 3 mm का अच्छा nothing to worry करेंगे देख लीजे कैसे करना है यहां से मैंने क्या किया इधर से midpoint ले लेता हूं कुछ ऐसा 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 आप चाहो तो इसको थोड़ा rotate कर लो यार dimension डालने हम आपको आसानी होगे यह देख लो ठीक है यहां से हम ऐसा जाएंगे ओके दोनों को select करके mirror कर लो mirror about this one now see okay अभी dimension डालते हैं जरा सा चलिए मैं फिर से rotate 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 okay अभी हम फिर से डालेंगे यह देखिए 146.62 यहां से यहां तक 146.62 इंटर और उपर वाला जो लेना है 140.62 यहां से यहां तक 140.62 ओके और यह मेरा 6 का है यह मेरा 6 रहेगा यह मेरा 3 रहेगा और यह total 12 रहेगा इधर से इधर 12 यह है total 12 और इसकी total height भी 12 की है ओके और आधा 6 रहेगा 6 mm that's all about it अभी मैं यहां से थोड़ा ऐसा जाता हूं और यहां आर्क लेना हम लोगों को ऐसा करके इसके साथ टच कर दो इन दोनों को हम tangent कर देते हैं इसको और इसको incident कर देते हैं और यह जो है इसके साथ 6 में tangent है मतलब इसके साथ यह मेरा tangent रहेगा अच्छा और क्या करना है इसका यह 3-3 का है न यह taper जाएगा बाकी और कुछ नहीं करना है इसका बस radius हमें पता हो जाना चाहिए था radius यहां नहीं पता चल रहा है ठीक है देखते हैं जरा साथ अब मैं इन दोनों को क्या करता हूँ symmetric करता हूँ और इसको और इसको पकड़के हम parallel कर देते हैं ताकि यह fully define हो जाए yes done और कुछ करना है कि हम लोगों को बिल्कुल नहीं बस revolve कर देना हम लोगों को हमारा काम हो जाएगा see finish और हम इसको पकड़के revolve करेंगे किस एक्सिस में इस एक्सिस में say okay to it यह मेरा rubber का है total समझमारी बात तो यहां से हम लोगों को metal के जगा rubber में जाना होगा और जो भी लगे met rubber ले लेना है ले लो ठीक है यह piston में बैठने वाला है चलिए आप यहां से चाहो plane white ले लो see okay इसका नाम है piston sill ठेक है save करते हैं 11 नंबर का part है piston sill इंटर और 12 नंबर यह है चोटा सा sill नंबर 2 यह लिया यह लिया extrusion दो सरकल लेना है एक दो यह हमारा 60 और पाइर 60 60 का ले लो और यह पैर 60 का ले लो और यह ले लो और यह मेरा 6 का है अब यहां से डाल दो 6 mm का okay इसमें भी हमें rubber ही लेना है save it 12 नंबर का part sill नंबर 2 okay यह है तेरा नंबर road guide ठीक है एगैन उसी तरीके से हम ले लेंगे extrusion यह लिए circle एक दो 40 और 60 ठीक है 40 और 60 यहां से हम 40 लेते हैं यहां से हम 60 लेते हैं ओके कितना extrusion करना है 28 में इसमें भी हम रबर का ही ले लेते हैं इसमें से जो लगे ले लो see save it 13 रोड गाइड एंटर क्लियर नेक्सट पार्ट है हमारा यह वाला पार्ट पंदरमा पार्ट simple है इसको close कर देते हैं नया file पार्ट देनो के extrusion लेते हैं सबसे पहले यह रहा हमारा hexagon लेना है कुछ इस तरह से इसको vertical ले लो smart dimension और इसका जो total है हमारा 65 है मतलब यह हम 65 का ले सकते हैं no problem see सरकल ले ले लेते हैं एक और सरकल ले ले लेते हैं एक है हमारा 42 का hole 42 दूसरा जो है हमारा यह 60 का है ओके तीसरा जो है वह हमारा पैर 60 का है एक और सरकल ले लेंगे 65 अब देखते हैं क्या करना है क्या नहीं दिखाता हूँ finish सबसे पहला काम इसको पकड़ता हूँ मैं यह total हम ले लेते हैं इसको भी ले लो इसको भी ले लो इस अब को ले लो समझे ना ओके कितना है 14 mm see first step फिर मैं यहां से जाता हूँ extrusion अभी इसको लेता हूँ 14 प्लस 3 17 ओके फिर मैंने इसको सेलेक्ट किया extrusion और बस इसको रिसको कितना लेना है तो यहां से मुझे 25 लेना है but start कहां से करूँगा मैं यहां से पकड़के इधर आओ मैंने इधर से start किया यह देखो परफेक्ट आ जाएगा see काम हो गया okay अब यहां हम लोगों को थ्रेडिंग डालने है एम 64 इंटू 4 का और आप देख रहे हो यहां पर फिल्लेट डाला गया है कितने का फिल्लेट कुछ पता नहीं है बड़् माज दिया है 2 mm का दिया है कि चलिए इधर से हम ले लेते हैं एक हो गया कि यह सारे हमेंने अप्लाइ कर दिये कि ओके कि उपर हमें टू इंटू 45 का चेंफर डालना है कि यहां हम लोगों को टू इंटू 45 का चेंफर ले लेना है और आप चाहें यहां पर डिटेल थ्रेड भी डाल सकते हो अदर्वाइस कॉस्मेटिक ही रख सकते हो मैं यहां पर थोड़ा सा डिटेल डाल के दिखाता हूँ ठीक है M64 इंटू 4 यहां हम लोगों को M64 इंटू 4 यह रहा और आप इधर से स्टार्ट कीजिए समझे और इधर मैं मिरर में जाता हूँ क्योंकि कट थ्रेड करना है और यहां मैं जाके अप्टू सेलेक्शन कर देता हूँ इधर तक ठीक है अब मैं इधर जाता हूँ 4 mm और इसको थोड़ा अपसेट कर लो यह मेरा डिटेल थ्रेड हो गया बहुत बर बताया है बट इसमें भी मैं इने थोड़ा सा बता दिया काम हो गया हमारा बस इतना ही करना है और एगेन हम इसमें भी क्या करते हैं जरा सा कॉपर का ले लेते हैं पॉलिस्ट कॉपर नहीं तो यह ब्रस्ट ले लो यहां समें आईसा कुछ कर लिया अधरवाई अब ब्रास ले लो ब्रास किदर है ब्रास यह रहेगा चल्ये यह हमारा सारा parts बनके हो गया है तयार अब हमें आगे बढ़ना है समझे इसका नाम है nut guide rud, ठीक है, nut guide rud, save करते हैं, 15 नमबर का पार्ट, nut guide, sorry, यहां पर nut, rud guide, guide rud nut होगा, guide rud, guide rud nut, guide rud, nut, okay, rebuild करेंगे क्योंकि मैंने थ्रेडिंग अपलाई किया है, चलिए, यह हमने पूरे 15 के 15 पार्ट्स बना लिये हैं, यह थोड़ा सा बड़ा असम्बली था, time भी लगा, लेकिन अभी क्या करें, आप machine design engineer बनने वाले थोड़ी महनत करनी होगी, मुझे भी और आपको भी, समझे, यहां पर भी मैं थोड़ा सा, इधर apply कर देता हूँ, otherwise रहने देते हैं, चलो ठीक है, control S, close कर देते हैं, चलिए, फिर आब हम लोग assembly start करते हैं, तो ज़रा गौर से देखिए, किस किस parts को कहां कहां पर assemble किया गया है, मैंने जैसा कि सुरुवात में बताया था, यह थोड़ा सा drawing error है, इसलिए दो part intersect हो रहा है, तो मैंने पार्ट बनाते समय इस error को solve कर दिया था, लेकिन फिर भी अगर किसी तरह की कोई परिशानी आती है, था हम उसको assembly में भी solve कर सकते हैं, ठीक है, यह बिल्कुल आसान सा assembly है, जादा कुछ नहीं करना है, बस आपको मेरे process को follow करते जाना है, हर काम आसान हो जाएगा, वी गना start from this one, यह आप देख सकते हो, simple सा part है, ठीक है, तो चलिए फिर, new assembly then okay, यहीं से शुरुवात कर लेते हैं, और यह कौन सा part है, दो number का part है, आपको पता ही है, यहाँ से मैं control प्रेस करता हूँ, यह दो नहीं, actually, यह हमारा यह वाला part है, आप देख सकते हो, see, समझे ना, okay, मैंने इस part को लिया, और यहाँ से हम इसको flip कर देते हैं, समझ में आरी बात, तो flip कैसे करना है, तो आपको x axis में rotate करना होगा, यह रहा हमारा x axis, otherwise आप y axis में भी rotate कर सकते हो, यह देख लिजिए, यह जो है, होल हमारा x side आना चाहिए, तो मैंने ले लिया, आप चाहों तो यहाँ पर पकड़िए, और इसको on कीजिए, और इधर मैंने इसके साथ चिपका दिया, यह, space and isometric, अभी थोड़ा time के लिए आप जड़ा इसको off कीजिए, अच्छा लगता यह सही जगा पर बैठा नहीं है, तो आपको यह पार्ट मेरा fix होगा, अच्छा nothing to worry, right click करके आप float कीजिए, यह मेरा free हो गया है, आप इसको properly कर सकते हो, assemble, इसको हटाईए, no problem, कैसे करेंगे, mate में जाते हैं, फिर मैं इसके front को लेता हूँ, और यह देख लिए, जब front front मैंने touch कर दिया, coincidence हो गया, यह लिए top, top के साथ चिपका देंगे, okay, okay, यह मेरा right, और यहां से मैंने right के साथ चिपका दिया, ठीक है, see, अभी यह पूरी तरह से fix हो गए, ठीक है, सही जगा पर origin पर, नहीं तो आप इसको और ही रखो, मुझे अच्छा नहीं लगता है, चलिए, अब next क्या है काम, सो देखिए, आप चाहो तो इसको जड़ा plain white ले लो, next काम क्या है, सो देखिए, अभी, यह जो है, मैं, यह जो है, housing को insert करता हूँ, insert किया, इस housing को लिया, backing seal लिया, ठीक है, then okay, इसको मैं, x-axis में rotate करता हूँ, see, और इसको हम, y में rotate करते हैं, और फिर x में rotate करते हैं, यह देख लीजिए, मेरा सही जगा पर आ गया, ठीक है, अभी properly इसको मैं इधर बिठाऊंगा, control प्रेस करके, drag कीजिए, copy हो जाएगा, इसको select करेंगे, इसको हम थोड़ा collapse करते हैं, और इसको, यह मेरा rubber का है, concentric, say okay, और फिर हम इसको select करेंगे, फिर हमने इसको select किया, यह देखे चिपक गया, यह rubber का है, यह leak नहीं होना चाहिए, हमारा इस वज़े से बनाया गया है, यह rubber का होता है, ताकि leak is ना हो, सबसे पहले आप concentric कर लिजिए, यहाँ से हम ज़रा इसको नीचे के तरफ लेते हैं, इसको select करेंगे, फिर यहाँ से इसको select करेंगे, ओके यह touch हो गया पूरी तरह से, अगर यहाँ पर इसमें housing में fillet नहीं भी लेंगे तो भी चलेगा, कोई problem नहीं, अब ज़रा गौर से देखिए, इसको पकड़ता हूँ, इसके साथ मैंने concentric कर दिया, और ज़रा उपर जाईए, इस face को मैं select करूँगा, और फिर यह नीचे वाले face को select करूँगा, चिपक गया, okay, see, हो रहा है धीरे धीरे काम हमारा, okay कर देते हैं, space करके isometric, धीरे धीरे काम करते जाईए, प्रोपर होता चला जाएगा, अब next हमें यह six number का part insert करना है, और piston वगेरा वगेरा, यह सब लेना है, fork लेना है, यह pin लेना है, यानि barret है न, ठीक है, देखते हैं, कौन कौन से parts लेने हैं हम लोगों को, तो चलिए, यह होगा piston rod, piston, piston sill, और rod nut, बस, इतना ही लेते हैं, और यह barret ले लेते हैं, और कौन सा लेना है, और यह भी लेना है, fork ले लेना है, तो fork हमारा कौन सा है boss, कहा गया हमारा fork, यह रहा fork, okay, यह हमारा fork हो गया, आप चाहो तो इसको rotate कर सकते हो, नहीं तो बाद में कर देंगे, एक हो गया, यह दो हो गया, piston हो गया, rod हो गया, seal हो गया, nut हो गया, बस, अब ज़रा ध्यान से देखिए, इस seal को मुझे इधर लगाना है, mating, select, select, okay, और इस face को हम select करते हैं, इसके साथ coincident कर देते हैं, चिपक गया, see, अब देखिए ज़रा गौर से, यहाँ पर जो है न, यह nut है में लगाना है, मतलब, इसको पकड़िए, concentric कीजिए, ज़रा undo कर देते हैं, और हम ज़रा इस part को थोड़ा इधर ले लेते हैं, इधर drag करके रखिए पहले, see, meeting, यह और यह, perfect, फिर select कीजिए इसको, और इसके साथ coincident कीजिए, yes, looking nice, ठीक है, यह perfectly बैठ गया, अब मुझे इसको दो copy करना होगा, मैंने इसको drag किया, see, copy हो गया, अब ज़रा इसको लगाते से मैं हमें ध्यान से देखना चाहिए, किस side से क्या लगाना है, so, मुझे एक rotate करना होगा, एक इस तरह से rotate करना होगा, और दूसरा जो है, वो इस तरह से करना होगा, आते जाते समय सफाई के लिए, चलेगा, अभी मैंने इसको select किया, आप concentric कर सकते हैं, पहले पार्ट को, से ok, और फिर मैंने इस face को लिया, और बाद में इस face को लिया, यह touch हो गया मेरा, see, ok, अब दूसरा है, इसको select करेंगे, फिर इसको लेंगे, पहला पार्ट, concentric, और इसको पकड़ेंगे, फिर इसके साथ मैंने coincident कर दिया, यह ऐसे ही आना चाहिए, अगर आप इस side खीचेंगे, यह पूरा एकदम neat and clean करता हुआ आएगा, यानि air हमारा इधर से उधर नहीं जाने वाला है, और आगे जाएगा, तो यह इसका काम रहेगा, तो इस वज़े से दोनों का direction मैंने opposite रखा है, अब इतना काम होने के बाद, हम लोग इसको पकड़के इसके साथ concentric कर देते हैं, यह देखिए मेरा हो गया, अब next क्या है, तो देखिए ज़रा, मैंने इसको select किया, और इसके साथ concentric किया, और बाकी इसको पकड़के हम इसके साथ coincident कर देते हैं, अगर कुछ उल्टा सिदा होता है, इसको पकड़के इसके साथ parallel कर देते हैं, यह मुझे लगता है थोड़ा छोटा पड़ गया है, तो हम लोगों को थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, अगर आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं, चलिए, okay करता हूँ मैं, मैंने इसको select किया, open किया, इसको 36 है ना, और इसका कितना है, वो मुझे calculate करना होगा, fork का, हाँ, fork का कितना है, यह total 52, तो हमें यह 52 करना होगा, 52, okay, save कर देते हैं, close करेंगे, no करेंगे, अभी आप update कर दीजिए, यह देखो perfect हो चुका है, सही जगा पर बैठ गया, समझे, अच्छा, अब इसके बाद हम इसको यहाँ पर लगा देते हैं, यह तो हमारा घूम रहा है, nothing to worry, आप इसको पकड़िए, और इसके बराबर जाईए, okay, मुझे लगता है न, थोड़ा सा dimension, इसका अलग-अलग है, यह barret मतलब इसका कितना है, हमारा 30 का है न, और barret का dimension हमारा कितना है बॉस, यह हमारा 31.75 है, तो हमें क्या करना होगा, इस barret का dimension भी 30 करना होगा, समझे, यहां से आपको editing करनी होगी, 30 करनी होगी, nothing to worry, यह हम 30 कर देते हैं, डबल क्लिक किजिए, 30 कर दिजिए, और यह हम 28 कर देते हैं, बस इतना ही करना है, बाकी और कुछ नहीं, save कर देते हैं, close करेंगे, no करेंगे, यहां update कर लो, तब जाके यह मेरा पूरी तरह से सही बैठेगा, नई तो intersect करने वाला है, अभी देखिए, मैं इसको थोड़ा, advance में जाता हूँ, width लेता हूँ, centered, selected, इसको select करो, फिर इसको select करो, फिर मैंने इसको select किया, फिर मैंने इसको select किया, और यह मेरा काम हो गया, good, and then say okay to it, space करके isometric, इतना काम हमने कर लिया है, यह मेरा भी बिल्कुल भी free है, है न, nothing to worry, यह देख लो, उपर नीचे हो रहा है, आप चाहो तो यह जो housing है, इसको आप transparent ही रहने दो, ताकि आपको पता चले बाबा, आगे पिछे हो रहा है और नहीं हो रहा है, यह देख इसको आप किसी भी direction में, मतलब, यह देख लीजे जरा assembly में जाएए, यह देख लो, इसके साथ parallel किया गया है, मतलब यह और यह मेरा parallel है, ओके, न, इदर उदर भागेगा नहीं है हमारा, अभी मैं limit भी set करूँगा last में, इसके लिए आपको चिंता नहीं करनी है, चलिए, और यहाँ पर देखिए, बहुत काम है, ओके, अब यहाँ पर देखिए, 9 number और 10 number का part इधर लिया गया है, तो हम वो insert करेंगे पहले, कौन सा लेना है, यह और यह वाला, ठीक है, ओके, और यह ले लेते हैं, चलिए, एक हो गया, दो हो गया, और यह तीन हो गया, समझे, चलिए, अभी, यहाँ से हमें concentric कर लेना है, इस तरह से, ओके, नाव इसको और इसको पकड़ कर देना है, ठीक है, यह काम हो गया, अब देखिए, इसको पकड़ते हैं, इसके साथ, आप इसको flip कर दीजिए, ओके, नाव इस face को लेना है, उसके बाद हम इस face को ले लेते हैं, see, proper जगा पर बैठी गया है, ओके, यह हमारा काम हो चुका, perfectly done, अब देखिए, यह जो है, वो इधर जाके tight करने वाला है, पूरी तरह से, समझे, से, यह वाला जो है, यह पूरी तरह से यहाँ पर tight करने वाला है, चलिए मैंने इसको ले लिया ऐसा, आप इसको flip किजिए, देन से ok, और बाद में, हम इसके साथ, इसको touch कर देते हैं, ok, यह लगता intersect हो गया है, तो undo कर देते हैं, undo कर दिए, इसमें भी हमारा trading होना चाहिए, but nothing to worry, मैं क्या करता हूँ, इसको पकड़ के, इसके साथ touch कर दिया, यह थोड़ा सा बाहर है तो चलेगा, no problem, और इसको आप किसी के साथ भी parallel कर दिजिए, यह रहेगा parallel, ok, nothing to worry, हो गया काम हमारा, see, बिल्कुल fit हो गया है, थोड़ा सा dimension अगर बढ़ा देते तो चलता, यह थोड़ा सा trading हमारा बाहर है, यह दबेगा, क्योंकि वो rubber का है न, तो दबाएंगे, तो दब जाएगा पूरी तरह से, तब पूरी तरह से tight हो जाएगा, यह portion हमने rubber का लिया है, जो seal है, हमने rubber का लिया है, इसलिए अगर मैं thread से घुमाऊंगा इसको, तो यह rubber पूरा दब जाएगा, अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर वो नहीं दिख रहा है, बट आराम से यह काम हमारा हो जाएगा, ठीक है, ओके कर देता हूँ, space and isometric, see, properly हमने यहाँ तक तो ले लिया है, अब आगे का काम भी देखते हैं, धीरे धीरे, ठीक है, नेक्स्ट पार्ट क्या है, सो देख लीजिए, नेक्स्ट है, यहाँ पर आपको यह लेना है, यह वला, ठीक है, फिर्स्ट पार्ट आप चाहो ले सकते हो, यह देख लीजिए, हो गया, और हम जाएंगे जड़ा सा आगे, अभी मैंने इसको लिया, meeting, इसको select किया, और यहा से आप concentric कर दीजिए, ओके, यह हमारा concentric हो गया, अभी इसको और इसको parallel कर देते हैं, यह हमारा parallel रहेगा, parallel, ओके, ना इसको जड़ा उपर की तरफ हम drag कर देते हैं, और इस face को हम इसके साथ coincident कर देते हैं, perfect, see, अब देख लिजिए, यह पूरी तरह से, इधर से हमारा pack हो चुका है, और अगर मैंने ऐसे किया, इसको, see, यह देखो, आगे पिछे हो रहा है, यही इसका काम है, समझे, अभी मैं limit डालूँगा, ति यह इसके आगे जाएगा नहीं, समझे ना, तो, यह देखो, इसके आगे वो जाने वाला है, नहीं, तो अभी मैं बताओंगा कैसे इसका काम करना है, चलिए, तो अभी हम लोग, इस रोड को insert करने वाले हैं, यह, यह जो हमारा है, और चार नट, ठीक है, insert, component, यह ले लिए, मैंने tension bolt, और tension bolt का nut, दोनों को ले लेता हूँ, आप जाओ, z-axis में लीजिए, इसको खड़ा कीजिए, और nut भी ले लीजिए, ठीक है, अच्छा, एक और काम कर लेना हम लोगों ज़रा गौर से देखिएगा, यह, जो मैंने extra बनाया था, इसकी तो हमें कोई जरूरत नहीं है, है ना, तो आप इसको चाहो, तो हटा सकते हो, फालतु में मैंने उस time पे, अपना दिमाग चला के इसको लिया था, but we don't need this now, आप इसको हटा सकते हो, आप इसको क्या कीजिए suppress कर सकते हो, या तो फिर delete भी कर सकते हो, कोई दिकत नहीं है, रहने देते हैं, यह trading है, तो रहने दीजिए, है ना, save कर देते हैं इसको आई सही, और फिर से हम इसको close कर देते हैं, यहां से no कीजिए, बस, अभी हम क्या करने वाले हैं, meeting में जाएंगे, इसको select किया, और इस इस तरह से, इसको select किजिए पहले, फिर इसको select किजिए, फिर हम इसको लेते हैं, और फिर हम इसको लेते हैं, ओके, अभी हम जाएंगे, standard में, इसको लिया, फिर इसको, ओके, now, इस face को, और इस face को, ओके, इसके साथ parallel, ओके, again आप चाहो, तो इससी nut को, यहां पर, हम लोग ले सकते हैं, एक मैंने गलती कर दिया, यह जो, face हमने select किया, वो गलत किया, यहां पे जाता हूँ, edit में जाता हूँ, यह जो बाहर वाला face था हमारा, यह नहीं, नीचे वाला चाहिए, यह वाला चाहिए, बाहर वाला लेने चाहिए था, अंदर के जगाँ पर हमें बाहर लेना चाहिए था, समझे ना, blue blue वाला, इसको मैं हटा देता हूँ, और इसको लेंगे, फिर इसको लेंगे, यह देखिए, तब जाके बराबर आएगा, क्योंकि क्या है, dimension अलग-अलग है यह देखिए, कम है, इधर जादा है, इसलिए, मैंने इसको drag किया, copy किया, अभी मैं यहां से mate में जाऊंगा, इसको select किया, इसको, ओके, फिर हम इसको select करते हैं, और इसको select करते हैं, ओके, close it, now अब हम pattern कर लेंगे, ठीक है, तो यहां पर जाएए, circular sketch pattern, यह लेता हूँ, cylinder, और इसमें जो component है, वो हमें, यह nut, यह bolt, और यह nut लेना है, कितना लेना है, चार, यह देख लिजिए, चार मैंने ले लिया, इंसे, okay to it, see, हमने इस assembly को पूरा complete कर दिया है, एक थोड़ा सा रहे गया, इसको select करके, आपको drag करना है, control प्रेस करके, और यहां पर हमें इसको assemble कर देना है, इसको पकड़िए, इसके साथ मैंने concentric किया, advance में जाईए, width लिजिए, इसको और इसको select करूँगा, फिर मैंने, one second, इसको और इसको ले लिया, okay, I think यह हमारा intersect हो रहा है, तो कोई बात नहीं, मैं इसमें जाता हूँ, open करता हूँ, और जो मैंने पहला sketch लिया था, यह हमें 30 लेना होगा, double click किजिए 30 का, तब जाके intersect नहीं होगा, क्योंकि उस barret का जो dimension ने, वो 30 है, नो किजिए, see, यह देखो, intersect नहीं हो रहा, update कर देते हैं एक बार, see, यह हमने पूरा assembly कर दिया, complete, अब एक काम बच गया है, बस limit डालना है हम लोगों को, यह हमने अच्छे से कर दे, यह, देखो, intersect नहीं होना चाहिए, यहाँ से यहाँ तक, और यहाँ से यहाँ तक, समझ में आरी बात, see, यहीं तक जाके रुख जाना चाहिए, ऐसा, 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 ओके, तो खैर, यह आसान है, आप खुद भी कर सकते हो, नहीं तो करना है, तो मैं करके बताता हूँ आपको, चलिए फिर देखते हैं, लिमिट कैसे डालना है सो, पहले तो हम लोगों को यह 0 और यहाँ से यहाँ तक का जो है ना, हम लोगों का पूरा distance मेजर करना होगा, इसको पकड़के हम, थोड़ा time के लिए position करके चेक करते है तो मैं क्या करता हूँ, use for positioning वनली लेता हूँ, इस face को, और इस face को मैंने चेक किया, use for positioning वनली लिया है मैंने, see, ok कर देते हैं, कोई relation नहीं आएगा यहाँ पर, बस वो position हुआ है, चेक करने के लिए distance कितना होगा, अब मैं इसको पकड़ता हूँ, और इसको पकड़ता हूँ, maximum distance कितना है, normal distance, 247.2, 247.2, यहाँ पे advance में जाईए, यह limit लेता हूँ, maximum 247, 247.2, minimum जो रहेगा, मेरा 0 रहेगा, और current जो है, अब 10-20 का जो रखना है, रखिए, और इस face और इस face दोनों को select कर लिजिए, then say ok to it, ok कर, अब देखिए यह काम कैसे करता है, अभी यह अंदर जाएगा, बस यहाँ जाके रुख जाएगा, फिर यहाँ पर जाके यह रुख जाएगा, see, यह देखो, इन दोनों के बीची आएगा, intersection नहीं होने वाला है कहीं पर भी, यह देख लीजिए, पहले intersection हो रहा था, अभी कोई भी intersection नहीं हो रहा है, क्यों, क्योंकि मैंने limits डाल दिये हैं, दिख रहा है, आइसा, इसा, इसा, इसा जाएगा, see, यह hydraulic cylinder assembly complete हो चुका है, थोड़ा सा assembly लंबा है, क्योंकि number of components ज़्यादा था, है ना, और थोड़ा-थोड़ा complicated parts भी थे, अभी lecture खता होता है, आप चाहोत इसको exploded view भी generate कर सकते हैं, ठीक है तो चलिए फिर exploded view generate करते हैं, इसका, मैं ऐसे रखके generate करूँगा इसको, ओके, यह लिया मैंने exploded view और बहुत सारे काम हैं इसमें, देखिए इन दोनों को मैं पकड़के जरा सा, इधर खिचता हूँ, यह पकड़के आप, इसको भी ले लो, इसको भी ले लो, इन इन सब को मैं पकड़के बाहर खिचता हूँ, यह हमारा पहला काम हुआ, done, see, आप इसको पकड़िए, फिर इसको पकड़िए, one second, इसको हटा देता हूँ, clear selection, पहले मैंने इसको पकड़ा, फिर इसको पकड़ा, बाहर खिचा, done, फिर मैंने इसको पकड़ा, उपर खिचा, done, ओके, अब मैं इन दोनों को पकड़ता हूँ, इसको और इसको बाहर ले लो, done, फिर आप इस उपर वाले पार्ट को पकड़िए, और इसको भी खिचिए, done, see, इसको, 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 और इसको, चारो को पकड़ते हैं, यह मैंने यहां तक ले लिया, चारो नट हो गए, done, अब फिर, रोड को खिच लेता हूँ, इस तरह से, okay, done, okay, now, इसको, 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 और इसको, done, फिर, इसको, पकड़िए, और इसको, पकड़िए, या तो फिर, clear selection, पहले आप, इसको, सेलेक करो, फिर, इसको, सेलेक करो, ताकि, alignment के साथ में ही, हम इसको ले, okay, इसको, पकड़िए, आप ज़रा, उपर ले लो, done, see, क्या बाकी रह गया है, अभी ज़रा ध्यान से देखिए, बहुत सारा काम है भी, समझे न, अब ज़रा, इसको, पकड़िए, हम इधर खिच लेते हैं, done, अब ज़रा ध्यान से देखिए, नट हो गया, पिस्टन हो गया, सील्स हो गया, ओके, done, फिर मैं इन दोनों को पकड़ता हूँ, बाहर लेता हूँ, दन, थोड़ा इसको पकड़के आप पीछे ले लो, done, see, बस इतना काफी है, हमारे लिए, ओके, आप अगर इसको थोड़ा सा पीछे लेते हो, तो भी चलेगा, और, done कर दो, फिर इसको थोड़ा आगे ले लेंगे, तो भी चलेगा, done कर दो, that's fine, ठीक है, say okay to it, अब देखिए जड़ा इसको animation करेंगा, right click करके animate collapse, ये देख लीजिए, fast हो गया, थोड़ा slow कर देते हैं, ये देख लीजिए, मेरा exploded view है, hydraulic cylinder का पूरा assembly, 100% accuracy को maintain किया गया है, ठीक है, as per given drawing, ओके, तो ये session हमारा होता है, यहीं पर finish, अभी आप practice किजिए, एक बार नहीं, तो दो बार, तीन बार, चार बार, जब तक पूरी अच्छे से समझ में नहीं आता है, तब तक आप देखिए lecture को, ठीक है, और lecture खत्म होने के बाद, आपको क्या करना है, प्राक्टिस करनी है, नहीं तो भूल जाओगे फिर, ठीक, चलिए, फिर मिलेंगे अगले session में, बाबाई, गुड़ डे, करीचिंग, आपको करना है, पुड़ अगले, यार जे को, प्राक्टिस करना है, तब बादा जाओगे इन देखिए आता है, तब श्यू नहीं पूले, भरोग जाओगे पाले,